हेलो दोस्तों, आप सबको मेरा नमस्कार। मेरा नाम है दीपक और मैं स्वागत करता हूं आपका इस चैनल the easy concept में, जहां पे हम बात कर रहे हैं effective Digital Education की। सो, अगर आपको पिछली वीडियो में याद हो तो हमने बहुत सारे टूल्स एंड टेक्निक्स के बारे में डिस्कस किया था और उसमें एक इंपॉर्टेंट सेक्शन था डाउट सेशन। और डाउट सेशन के अंदर हमने बात की थी कि कौन से कम्युनिकेशन टूल्स या एप्लीकेशंस हम यूज कर सकते हैं और स्टूडेंट के साथ इफेक्टिवली कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो आज हम इस tutorial में या इस वीडियो में वही बात करने वाले हैं कि कौन-कौन सी applications quick and smooth communication के लिए रिक्वायर्ड हैं। मैं तीन एप्लीकेशन के बारे में बात करूंगा, आप चाहें तो उनमें से कोई एक चूज कर सकते हैं और उसके थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो तीनों एप्लीकेशन हैं whatsapp, Slack या telegram. तो मैं अलग-अलग पर्सपेक्टिव से इन एप्लीकेशंस के बारे में बात करूंगा और उनको डिफ्रेंशिएट करूंगा। तो मैंने एक टेबल आपके लिए पहले से बनाई है जिसमें हम इनके फीचर्स का कंपैरिजन कर रहे हैं। तो लेफ्ट साइड में आपको फीचर्स दिखाई देंगे, उसके बाद whatsapp उस फीचर के बारे में कहाँ पे स्टैंड करता है उसकी बात करेंगे, फिर Slack की बात और फिर telegram की बात। तो मुझे लगता है कि आपने इन एप्लीकेशंस के बारे में सुना होगा, whatsapp के बारे में तो एटलीस्ट सबने सुना ही होगा। जब Slack की बात आती है तो Slack के यूजर्स थोड़ा कम है, हो सकता है उसके बारे में आप ज़्यादा ना जानते हो। और telegram की जहाँ तक बात है, आपने हो सकता है यूज किया हो या ना किया हो, बट आपने इसके बारे में सुना ज़रूर होगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये ऐप्स किस टाइप की हैं। तो जब whatsapp की बात करते हैं तो ये एक जनरल पर्पज मैसेजिंग ऐप है और telegram भी कुछ उसी टाइप की ऐप है। लेकिन जब Slack की बात करते हैं तो स्पेसिफिकली ये टीम कोलैबोरेशन के लिए इस्तेमाल की जाती है। जब यूजर्स की बात करते हैं तो whatsapp के अराउंड 2 बिलियन या कहें कि 2000 मिलियन यूजर्स हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा हैं और इसके कंपैरिजन में Slack एंड telegram कहीं स्टैंड करते नहीं हैं, क्योंकि Slack के अगर आप यूजर्स देख रहे हैं तो ये अराउंड 12 मिलियन के आसपास हैं और telegram के अराउंड 400 मिलियन है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है Slack से, लेकिन whatsapp से काफ़ी कम है। उसके बाद अगर हम प्राइस की बात करते हैं कि आप इन ऐप्स को अगर इंस्टॉल करना चाहें तो किस तरीके से कर सकते हैं या कुछ आपको पे करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा। तो सबसे पहले whatsapp जो कि free है आपके लिए, telegram भी आपके लिए कम्प्लीटली free है। जब Slack की बात आती है तो इसमें कुछ free वर्जन्स अवेलेबल हैं जो कि एक नॉर्मल अगर आप यूज कर रहे हैं तो उसके लिए सफिशिएंट है, बट अगर आप कुछ ज़्यादा फीचर्स को यूज करना चाहते हैं तो उसके इसमें आपको पेड वर्जन लेने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं कि क्या मोबाइल या डेस्कटॉप एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं इनके लिए। तो इन तीनों ऐप्स के लिए, तीनों एप्लीकेशंस के लिए आपके पास मोबाइल ऐप भी अवेलेबल है और डेस्कटॉप एप्लीकेशन भी अवेलेबल है। जनरली जब हम whatsapp की बात करते हैं तो whatsapp को हम मोबाइल में ज़्यादा यूज करते हैं, बट अगर Slack की बात करें तो Slack जनरली हम डेस्कटॉप एप्लीकेशन में ज़्यादा यूज करते हैं, क्योंकि हम टीम कोलैबोरेशन की बात कर रहे हैं। तो जब हम कुछ भी डेवलपमेंट का काम कर रहे हैं या टीम से कोलैबोरेट करना चाहते हैं, कुछ फाइल सेंड करना चाहते हैं, तो उसके लिए डेस्कटॉप या आपका जो लैपटॉप है वो बेटर ऑप्शन होता है। telegram को आप डेस्कटॉप में भी यूज कर सकते हैं और मोबाइल में भी। वैसे इन सब एप्लीकेशन को आप मोबाइल और डेस्कटॉप में यूज कर सकते हैं, बट कभी-कभी आप किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए कंफर्टेबल हो जाते हैं। तो हो सकता है आपको whatsapp को मोबाइल में यूज करना ज़्यादा अच्छा लगे और telegram को या Slack को लैपटॉप या डेस्कटॉप में। अगली बात करते हैं कॉल फैसिलिटी की, कि डेस्कटॉप एप्लीकेशन में कॉल फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं है। तो अगर आप whatsapp को देखें और आपने whatsapp को अपने लैपटॉप में या डेस्कटॉप में इंस्टॉल किया है या आप वेब के थ्रू देख रहे हैं, तो आप पाएंगे कि इसमें आप किसी को कॉल नहीं कर सकते हैं, लेकिन Slack में और telegram में आपके पास ये ऑप्शन है। वहीं दूसरी ओर हम एक बहुत ही ज़रूरी बात करने वाले हैं जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा है, कैजुअल और फोकस्ड। इसका मतलब ये है कि जब whatsapp पे काम करते हैं तो ये बहुत ही कैजुअल ऐप है और आप कैजुअल तरीके से यूज कर सकते हैं, यानी कि आप जब यूज कर रहे हैं या कुछ और काम कर रहे हैं तो whatsapp पे जब मैसेज आते हैं तो आप इजीली डिस्ट्रैक्ट हो सकते हैं। तो इसीलिए whatsapp को आप कैजुअली यूज कर सकते हैं। लेकिन जब Slack की बात करते हैं तो बहुत ही फोकस्ड ऐप है। तो Slack को कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि आप जब एक टीम में काम कर रहे हैं तो आपका फोकस ज़्यादातर इसी ऐप पे रहे या इसके जो आपकी फंक्शनैलिटीज़ हैं उन पे फोकस रहे। दूसरी ओर जब telegram की बात करते हैं तो telegram कुछ हद तक कैजुअल ऐप भी है और कुछ हद तक फोकस्ड ऐप भी है। तो जो इसकी फंक्शनैलिटीज़ हैं, जैसे इसमें ग्रुप्स बन सकते हैं या चैनल्स बन सकते हैं स्पेसिफिकली स्टडी पर्पज़ के लिए, तो telegram एक बहुत ही अच्छी ऐप है। तो अभी हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें क्रॉस प्लेटफॉर्म ये ऐप्स हैं या नहीं है, तो तीनों ऐप्स क्रॉस प्लेटफॉर्म है, आप एंड्रॉयड या आईओएस किसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो whatsapp में आप डायरेक्ट मैसेज सेंड कर सकते हैं किसी को भी, या ग्रुप बना के मल्टीपल लोग आपस में बात कर सकते हैं या डिस्कशन कर सकते हैं। Slack को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जैसे डायरेक्ट मैसेजेस जैसा कि आप whatsapp में भेज सकते हैं उसी तरीके से आप Slack में भी भेज सकते हैं। और दूसरा आप वहाँ पे चैनल्स क्रिएट कर सकते हैं। लेट सपोज आपकी एक हंड्रेड लोगों की टीम है और उसमें भी आप छोटे-छोटे पार्ट्स ब्रेक करना चाहते हैं। कोई टीम का स्पेसिफिक पार्ट एक स्पेसिफिक मॉड्यूल पे काम कर रहा है तो उसके लिए आप एक अलग चैनल क्रिएट कर सकते हैं और ऐसे ही मल्टीपल चैनल्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो ये मैं भी दिखाऊंगा आपको प्रैक्टिकली, तब आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। उसके बाद telegram की बात कर रहे हैं तो इसमें भी डायरेक्ट मैसेजेस जैसे कि आप whatsapp में कर सकते हैं वैसे यहाँ पे भी कर सकते हैं। इसमें ग्रुप्स हैं डिस्कशन के लिए और चैनल्स हैं फॉर ब्रॉडकास्टिंग द मैसेजेस। तो अगला फीचर हम प्राइवेसी की बात कर रहे हैं। whatsapp में अगर प्राइवेसी की बात करें तो प्राइवेसी थोड़ा कम है, जैसे कि आप किसी ग्रुप में हैं या किसी से डायरेक्ट मैसेजेस में बात कर रहे हैं तो आपका फ़ोन नंबर उनको विजिबल ज़रूर हो जाएगा।
लेकिन स्लैक में फ़ोन नंबर विजिबल नहीं होता है और आप अलग आईडी, जैसे आप जीमेल आईडी या फेसबुक की आईडी होती है, उस तरीके से आप स्लैक को ज्वाइन करते हैं तो फ़ोन नंबर आपका इनविजिबल रहेगा। तो ये आपके लिए एक प्राइवेसी इशू यहाँ पे सॉल्व हो जाता है। सिमिलरली telegram में है, आप अगर चाहते हैं कि आपका फ़ोन नंबर आपके कॉन्टैक्ट्स में या बाकी लोग देख पाएँ तो आप उसको फीचर को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका फ़ोन नंबर हिडन रहे तो आप उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं और आपका फ़ोन नंबर किसी को दिखाई नहीं देगा। उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे दिख रही है अब आपको, मेरे ख्याल से इससे आप समझ पाएंगे कि इनमें से कौन सा ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर आप online teaching कर रहे हैं या आपके कुछ कम्युनिकेशन या ग्रुप्स बने हुए हैं और आप मल्टीपल स्टूडेंट्स को हैंडल कर रहे हैं, तो मैंने बहुत बार ये प्रॉब्लम देखी है। जैसे मैं पहले whatsapp इस पर्पज़ के लिए यूज किया करता था, तो बट मान लीजिए 300 स्टूडेंट को आप पढ़ा रहे हैं, अलग-अलग सेक्शंस के बच्चे हैं, तो हो सकता है एक ग्रुप आपका फिल हो जाए। उस केस में आपको एक ही सब्जेक्ट के लिए मल्टीपल ग्रुप्स बनाने पड़ेंगे, जो कि प्रॉब्लमेटिक है। तो लिमिट यहाँ पे जो whatsapp पे है वो 256 मेंबर्स की है एक ग्रुप में। वहीं अगर हम स्लैक की बात करें तो अराउंड 10,000 मेंबर्स आप एक ग्रुप में ऐड कर सकते हैं, जो कि बहुत बड़ी लिमिट है। और उससे ज़्यादा लिमिट अगर हम बात करें telegram की है, एक ग्रुप अगर आप जहाँ पे बनाते हैं उसमें अराउंड 2 लाख मेंबर्स आप ऐड कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा लिमिट है। और अगर आप एक चैनल बना रहे हैं जहाँ पे आप मैसेज सिर्फ ब्रॉडकास्ट करना चाहते हैं, आपको कोई रिप्लाई नहीं कर पाएगा, लेकिन आप वहाँ पे आ, कुछ चीज़ें कर सकते हैं। अभी मैं डिस्कस करने वाला हूँ क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, तो उनमें वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उसके बाद जो ये कम्युनिटीज़ हैं जिनकी हम चैनल्स की बात कर रहे हैं और ग्रुप्स की बात कर रहे हैं, अगर उन्हें ज्वाइन करना है तो whatsapp में आप किसी को एक इनविटेशन भेज सकते हैं या आप किसी को ऐड करना चाहें, आपके पास उनका कॉन्टैक्ट नंबर होना चाहिए और आप उसको ग्रुप में ऐड कर सकते हैं। ऐसे ही स्लैक में है, आप किसी को इन्वाइट कर सकते हैं और उससे वो ग्रुप को ज्वाइन कर सकता है या चैनल को ज्वाइन कर सकता है। सिमिलरली फॉर द telegram आप किसी को इनविटेशन भेज सकते हैं, या अगर आप खुद ज्वाइन करना चाहें तो खुद ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप telegram के ग्रुप को अगर किसी ने पब्लिक किया हुआ है तो उसको डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं, या उसका अगर कोई यूआरएल है तो उसको सर्च कर सकते हैं और उससे ज्वाइन कर सकते हैं। अब नंबर ऑफ मैसेजेस की बात करते हैं तो whatsapp में आप अनलिमिटेड नंबर ऑफ मैसेजेस भेज सकते हैं किसी को भी या किसी ग्रुप में। जब स्लैक की बात आती है, आप मैसेजेस तो अनलिमिटेड भेज सकते हैं, लेकिन अगर आप सर्च करना चाहते हैं तो अराउंड 10,000 मैसेज तक ही सर्च कर सकते हैं, जो कि मोस्ट रिसेंट 10,000 मैसेजेस हैं। अगर आपने कुछ मैसेजेस पहले के डिलीट कर दिए तो वो डिलीटेड मैसेजेस में काउंट नहीं होंगे। आप telegram की बात करते हैं, इसमें भी कोई लिमिट नहीं है मैसेजेस पे, लेकिन एक टाइम फ्रेम की लिमिट है, या अगर आप बल्क मैसेज सेंड करना चाहते हैं तो उसमें कुछ टाइम की लिमिट है। ऐसा ना हो कि आप जल्दी जल्दी मैसेज सेंड कर रहे हैं और आपको अनलिमिटेड मैसेजिंग दी जाए, तो ऐसा telegram ने अलाउड नहीं किया है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप बहुत जल्दी जल्दी मैसेज ना करें। अब बात आती है साइज ऑफ टेक्स्ट मैसेज की। अगर आप टेक्स्ट मैसेज किसी को करना चाहते हैं तो whatsapp पे इसकी कोई लिमिट नहीं है और अराउंड आपके 65,536 बाइट्स या हम कह सकते हैं कि 65,536 कैरेक्टर्स आप किसी को सेंड कर सकते हैं एक टाइम पे।
तो अगर आप इसको किलो बाइट्स में कन्वर्ट करें तो लगभग 65 केबी के आसपास होता है। स्लैक ने आपको थोड़ा कम लिमिट दी है, जो कि अराउंड 40 केबी के अराउंड है, या आप कहें कि 40,000 कैरेक्टर्स हैं या बाइट्स हैं। ऐसे ही telegram में कुछ लिमिट्स हैं जो कि इनसे काफ़ी कम है, और मैक्सिमम साइज जो आप किसी को टेक्स्ट मैसेज भेज सकते हैं वो है 4096 बाइट्स या 4096 कैरेक्टर्स, और केबी में कन्वर्ट करें तो दैट इज़ 4 केबी। अब अगर मैक्सिमम मीडिया साइज की बात करें, जैसे आप किसी को ऑडियो भेजना चाहते हैं या वीडियो भेजना चाहते हैं, तो whatsapp के केस में ये 16 एमबी है जो कि बहुत ही कम है, लेकिन स्लैक ने उसको बढ़ा के 1 जीबी किया है और telegram ने उसको भी सरपास कर दिया है और आप इसमें 2 जीबी की फाइल भेज सकते हैं, जो कि बहुत ही एफिशिएंट आपके लिए रहेगा अगर आप बड़ी फाइल्स किसी को सेंड करना चाहते हैं। अब यहाँ पे लास्ट रो जो आपको दिख रही है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हम पोल्स या क्विजेस क्रिएट करने की बात कर रहे हैं, whatsapp पे ऐसा कोई भी फीचर नहीं है जिसमें आप कोई पोल्स या क्विजेस क्रिएट कर पाएँ, लेकिन स्लैक में अदर ऐप्स के थ्रू आप इंटीग्रेट कर सकते हैं और ये सब काम कर सकते हैं। और telegram में इनबिल्ट फीचर है जहाँ पे आप पोल्स या जो भी आप क्विजेस क्रिएट करना चाहें यहाँ पे कर सकते हैं। वो एनोनिमस भी हो सकती हैं और आप ये देख भी सकते हैं कि किसने किस चीज़ पे वोट। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो telegram एक इस पर्पज़ के लिए बहुत ही बढ़िया ऐप है कि आप टीचिंग में इसको इस्तेमाल कर पाएँ। तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ये telegram ऐप ओपन की हुई है और एक ग्रुप बनाया हुआ है। तो ग्रुप में मैं मैसेजेस सेंड कर सकता हूँ और कोई भी मेरे से डिस्कस कर सकता है। यहाँ पे मैं ये देखिए आपको मैंने यहाँ पे एक क्विज क्रिएट की हुई है। तो इस क्विज पे अभी तक 59 लोगों ने आंसर किया है, जिसमें 69% लोगों ने इसको करेक्ट मार्क किया है, 19 ने, और ये बाकी जितने भी परसेंटेज आप मिला के देख सकते हैं 31% होता है, इन लोगों ने गलत टिक किया है। बट ये क्विज यहाँ पे एनोनिमस क्विज है। सेकंड, इसमें ये वाला आंसर करेक्ट है, सेकंड वाला, और सिर्फ 46% लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है 63 में से, बाकी लोगों ने आंसर गलत किया है। उसके बाद मैंने ये वाला क्वेश्चन जब पूछा, ये क्विज एनोनिमस नहीं थी, तो इस क्विज में अगर हम रिजल्ट्स देखें तो 11 लोगों ने ये फर्स्ट आंसर दिया है जो कि 37% होता है और ये करेक्ट आंसर है। उसके बाद 12 स्टूडेंट्स और हैं, 3 एंड 3, राइट, इन सब ने रॉन्ग आंसर दिया है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे हमारे पास है, इसमें चैनल्स बनते हैं। तो जैसे ही देखिए आप, चैनल हमारे पास है, इसमें भी 76 मेंबर्स यहाँ पे एडेड हैं। और जब मैंने क्विज क्रिएट की थी तो यहाँ पे आपको ये जो बल्ब का साइन दिख रहा है, यहाँ पे आप हिंट दे सकते हैं, और मैंने हिंट दी हुई, अगर जिसने भी गलत आंसर दिया है तो उसको ये दिखाई देगा, या करेक्ट आंसर वाला भी यहाँ पे अगर क्लिक करे तो उसको ये दिखाई देगा।
So please try again and go through the lecture to understand the concept clearly. और यहाँ पे मैंने अपना वीडियो जो यूट्यूब में डाला हुआ है उसको पोस्ट कर दिया। तो इसमें एक बेनिफिट है कि आप यहाँ पे क्विज क्रिएट कर सकते हैं और कॉन्सेप्ट्स को चेक कर सकते हैं कि कौन से स्टूडेंट का कौन सा कॉन्सेप्ट अभी रेडी नहीं है या स्टूडेंट को खुद भी समझ में आ जाएगा। तो ये ऐप आपके लिए उस तरीके से बहुत ही बेहतर ऐप है। अगर इसकी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देखें तो यहाँ पे कुछ सब्सक्राइबर्स हैं, यहाँ पे अगर मेंबर्स को सब्सक्राइबर के नाम से जाना जाता है, ये इस चैनल को लीव भी कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको चैनल को मैनेज करना है तो मैनेज करने के लिए आपके पास देख सकते हैं आप चैनल का नाम या डिस्क्रिप्शन कोई चेंज करना चाहें कर सकते हैं। उसके बाद चैनल को आप पब्लिक या प्राइवेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी मेरा पब्लिक चैनल है और ये इसका लिंक है, इससे आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस लिंक को आपको क्लिक करना है और आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको पोल क्रिएट करना है तो मैंने पोल क्रिएट करने के लिए यहाँ पे क्वेश्चन लिखना है। जैसे मैं कुछ भी क्वेश्चन लिख लेता हूँ, ए बी सी डी। उसके बाद यहाँ पे ए, फिर बी, और इस तरीके से आप 10 ऑप्शन को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अगर आपके मल्टीपल आंसर्स करेक्ट हैं तो आप इसको क्लिक कीजिए। अगर आपको क्विज करना है तो क्विज के बाद आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा कि करेक्ट आंसर कौन सा है और फिर यहाँ पे कुछ हिंट भी देनी पड़ेगी जो कि ऑप्शनल है। तो यहाँ पे जो भी क्विज बन रही है ये एनोनिमस क्विज है। अगर आपको इसको कुछ ऐसा बनाना है कि आप यूजर्स को देख पाएँ कि किसने क्या आंसर दिया है तो आपको यहाँ पे जाना है, क्रिएट पोल में जाना है और ये एनोनिमस वोटिंग पे जो टिक किया हुआ है इसको हटा देना है यहाँ से, राइट। तो इसी तरीके से मैंने यहाँ पे ये क्विज क्रिएट किया था कि which social media platform is best for teaching and communication purpose. तो आप देखिए 72% लोगों ने telegram को आंसर किया है, 24% ने whatsapp को, 2% ने फेसबुक को और 2% ने Slack को। तो इसमें मैं रिजल्ट्स को देख सकता हूँ। तो 30 वोट्स आए हैं telegram पे, 10 whatsapp पे, एक फेसबुक पे आया और एक Slack पे आया। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, जैसे कि आप देखें यहाँ पे ये स्टूडेंट है सचिन, तो सचिन का यहाँ पे मोबाइल नंबर अवेलेबल है, तो इन्होंने हाइड नहीं किया है। अगर मैं किसी और स्टूडेंट का देखना चाहूँ तो देखिए इन्होंने हाइड किया है। तो ये फीचर आपके पास भी एप्लीकेबल है, तो आप भी अपना फ़ोन नंबर प्राइवेसी के लिए हाइड कर सकते हैं। दूसरी बात, आप किसी स्टूडेंट पे क्लिक करके यहाँ से डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको इतना समझ में आया होगा कि telegram कितना बेनिफिशियल है हमारे लिए। दूसरी अब मैं बात करता हूँ Slack की। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे Slack आपको सामने दिख रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं द इजी कॉन्सेप्ट नाम से एक वर्क स्पेस बना हुआ है और इसमें मैंने मल्टीपल चैनल्स क्रिएट किए हुए हैं। एक जनरल चैनल है जो कि ऑटोमेटिकली बन जाता है जब आप ये वर्क स्पेस क्रिएट करते हैं। ऐसे ही रैंडम भी पहले ही बन जाता है।
ये दो चैनल मैंने यहाँ पे क्रिएट किए हैं, एक ऊप नाम से और एक साइबर सिक्योरिटी नाम से। अगर आप कुछ और चैनल ऐड करना चाहें तो आपको यहाँ पे क्रिएट अ चैनल करना है और इससे आप पूरी डिटेल्स के साथ एक चैनल क्रिएट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे अगर आप देखें लेफ्ट साइड में यहाँ पे आपको कुछ स्टूडेंट दिख रहे हैं जिनसे आप डायरेक्टली चैट कर सकते हैं। तो मैंने अभिजीत को क्लिक किया यहाँ पे, तो ये देखिए मेरी डायरेक्ट मैसेजिंग हुई है अभिजीत के साथ। यहाँ पे आप भी कॉल कर सकते हैं जो कि whatsapp में फैसिलिटी नहीं है। और अगर आप डायरेक्ट चैनल पे किसी को इनवाइट करना चाहें तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये देखिए यहाँ पे invite people to the easy concepts. और whatsapp में आपके पास ऑनलाइन जब आप हैं तो हर कोई देख सकता है कि आप ऑनलाइन हैं, बट Slack में आपके पास पॉसिबिलिटी है कि आप इसको या तो एक्टिव कर दें या तो अवे कर दें अगर आप कोई काम कर रहे हैं और बिजी हैं। तो इसमें बहुत सारे प्राइवेसी वाले फीचर्स आपके पास हैं, उनको आप यूज कर सकते हैं। और इसमें सर्चिंग फीचर बहुत अच्छा है। जैसे मैं बात करना चाह रहा हूँ इन या फ्रॉम एनीवन ऑन Slack, तो मैं कुछ मैसेज यहाँ पे टाइप करना चाहता हूँ। जैसे मैं अभिजीत सिंगल देखना चाहता हूँ तो यहाँ मुझे अभिजीत के मैसेजेस दिख जाएंगे। इसी तरीके से आप कोई दूसरा स्टूडेंट यहाँ से पिक कर सकते हैं, सौरभ सागर, और सौरभ सागर ने मुझे ये मैसेज किए हैं। अगर आप डेट के हिसाब से यहाँ पे मैसेजेस फाइंड आउट करना चाहें तो बिफोर टुडे, और हम देखते हैं यहाँ पे मल्टीपल मैसेजेस यहाँ पे हमें मिल जाते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे सर्चिंग ऑप्शंस अवेलेबल हैं, हम इनके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, लेकिन आप ये सब यहाँ पे एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन से फीचर whatsapp में अच्छे हैं या Slack में अच्छे हैं और telegram में अच्छे हैं। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इनमें से कोई सी भी ऐप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई फीचर ऐसा रह गया है जो मैं आपको यहाँ पे वीडियो में बता नहीं पाया तो आप कमेंट में लिख के यहाँ पे बता सकते हैं, ताकि ये बात मुझे भी पता चल जाए और जितने बाकी लोग हैं उनको भी समझ में आ जाए कि कौन सा फीचर ज़्यादा बढ़िया है। और ये आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आप कौन सी ऐप इस्तेमाल कर रहे हैं और किस पर्पज़ के लिए। तो थैंक यू सो मच. अब अगली वीडियो में मिलते हैं किसी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। अगर आपको लगता है कि मुझे किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहिए तो प्लीज़ कमेंट में बताइए। So see in the next video, till then thank you so much.